नमस्कार बच्चों! आज की कहानी का शीरशक है मुझे अपने ड्रैगन के बारे में बताओ! यह एक अंग्रेजी कहानी है तेल मी अड्रैगन जिसका हिंदी में अनुवाद आपके मनुरंजन के लिए रिशी गुपता द्वारा रादर लिसन चैनल पे किया गया है। आशा करते हैं आपको सुनने में बहुत मज़ा आएगा! अपने ड्रैगन के बारे में बताओ और इस विडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना! मेरा ड्रैगन तो सूरज और तारों से बना है, चमकीली मिट्टी से सजा हुआ चम चमाता हुआ, वो रात को चांद के आसपास आसमान में दिखाई देता है। मेरी ड्रैगन तो मीठे सुगंधित फूल खाती है, जब वो हस्ती है, उसकी सांसों में फूलों सी खुश्बु आती है। मेरे ड्रैगन के पैने नुकीले दाथ हैं, वो खतरनाक भी है और बहादुर भी। मेरा ड्रैगन तो एक गाउं जितना बड़ा है, उसके जेड जैसे पर हैं, और एमबर जैसी आँखे हैं, और उसकी पूछ तो एक नदी जितनी लंबी है। मेरे ड्रैगन छोटे छोटे हैं, जिनके हलके परों पे इंद्रधनुष के रंग दिखाई देते हैं। मेरा ड्रैगन एक आसमानी ड्रैगन है, हम साथ में हवा की धुन पे सवारी करते हैं। मेरा ड्रैगन एक समुद्री ड्रैगन है, वो पूरे दिन खेलता है और समुद्र की लहरों पे डॉल्फिन्स के साथ रेसिंग करता है। मेरा ड्रैगन एक आग वाला ड्रैगन है उसका दिल हमेशा गरम रहता है मेरा ड्रैगन एक परफीला ड्रैगन है उसकी सांसों में से स्नोफलेक्स निकलते हैं मेरे कानों पे लिप्टा हुआ मेरा ड्राइगन सुन्दर मधुर गाने गाता है और अजीब अजीब कहानिया सुनाता है दूर दूर की और बहुत पहले की मेरे तकिये से लिप्टा हुआ मेरा dragon सोता है और एक नजर दर्वाजे पर रखता है जिससे कि कोई भूदप्रेथ मेरे सपनों में ना आए हो सकता है आपके सपने में आपका dragon आए और अपने dragon के बारे में हमें जरूर बताएं ड्राइगन्स की ये कहानी सुनने में मज़ा आया तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोले